हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Target Adda Study के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों SBI PO prelims 2020 का रिजल्ट आउट हो चुका है। दोस्तों ये रिजल्ट कल शाम को सात ही बजे आउट हुआ है, बट ये कि इसकी लिंक प्रॉपर एक्टिवेट ना होने की वजह से या फिर सर्वर की इशू की वजह से ये ओपन नहीं हो रही है और काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है अपना रिजल्ट नहीं देख पा रहे हैं। मैं भी कल रात से ही ट्राई कर रहा था, बट ये रिजल्ट ओपन ही नहीं हो रहा था और कई सारे स्टूडेंट के क्वेरी आ रहे थे कि सर कट ऑफ कितनी गई है, कुछ वीडियो बना के बता दीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कट ऑफ की बात करेंगे, कितनी गई है, क्यों गई है और क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो जो रिजल्ट है वो कल शाम को ही आउट हुआ है। अब इसमें जो कट ऑफ गई है, सबसे पहले हम लोग जनरल की बात करते हैं। जो जनरल की कट ऑफ थी, जो जनरल की कट ऑफ गई है fifty eight point five zero गई है। कितनी गई है? 58.50। और ये रिजल्ट पिछले साल कितनी गई थी? 71 के अराउंड गई थी, मतलब 71 मार्क्स गए थे। वहीं अगर हम लोग बात करें ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ थी वो कितनी गई है? ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ गई है वो कितनी गई है? 56.75, ठीक है, 56.75 ये ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ गई है। और ओ बी सी की कट ऑफ जो कितनी गई है, ओ बी सी की कट ऑफ गई है 56.00, यानी कि 56 आप कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो रहा जनरल का 58.50, E W S 56.75, O B C का 56.00, ठीक है। और आगे हम लोग बात करें अगर एस सी कैटेगरी की बात करें, एस सी की जो कट ऑफ गई है 50 गई है केवल, ठीक है। एस टी की जो कट ऑफ थी वो कितनी गई है, वो forty three point, forty three point seven five गई है एस टी की जो कट ऑफ थी, ठीक है। अब बात करें हैंडीकैप कैटेगरी जो आती है, जैसे लो, लोकोमोटर डिसेबिलिटी, लोकोमोटर डिसेबिलिटी की कट ऑफ गई है forty seven point two five, forty seven point two five locomotor disability की कट ऑफ गई है। और अगर वही बात करें विजुअल इम्पेयर्ड की, जिसको आँख संबंधी प्रॉब्लम होती है, उसकी जो कट ऑफ गई है 47.75, ठीक है, 47.75 गई है। ये वी आई कैटेगरी जो होती है हैंडीकैप में उसकी, एस सी की 50, एस टी की गई है आपकी forty three point seven five, locomotor disability forty seven point two five और विजुअल इम्पेयर्ड की जो गई है 47.75। अगर वही बात करें हम लोग हियरिंग हैंडीकैप, यानी कि जो सुनने संबंधी जिनको प्रॉब्लम होती है, उनकी जो कट ऑफ गई सबसे कम गई है इनकी, ये गई है 13.50, ठीक है, 13.50 गई है। और जो एक और कैटेगरी होती है डी एंड ई कैटेगरी होती है, उसकी जो गई है कट ऑफ गई है 5.75, ठीक है दोस्तों। तो सबकी कट ऑफ हम लोग देख लिए हैं। जनरल की जो गई है 58.50, ई डब्ल्यू एस की जो गई है 56.75, ओ बी सी की जो गई है 56, एस सी की गई है 50 और एस टी की गई है 43.75। बाकी locomotor disability 47.25, visual impaired 47.75, hearing impaired थर्टीन पॉइंट फाइव ज़ीरो और जो डी एंड ई कैटेगरी होती है उसकी जो कट ऑफ गई है फाइव पॉइंट सेवन फाइव गई है। ठीक है दोस्तों, अब ये कट कट ऑफ क्यों गई है, काफ़ी सारे स्टूडेंट से जब बात हुई तो उन्होंने कहा क्या कि हमने जो है अटेम्प्ट जो है ज़्यादा कर दिए, ठीक है, बट ये एक्यूरेसी उनकी मेंटेन नहीं हो पाई, तो इस वजह से नंबर डाउन हो गए। और देखिए नॉर्मलाइजेशन का क्या रोल होता है, नॉर्मलाइजेशन जो होता है वो सीधे सीधे आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके होता है, आपके एक्यूरेसी के, ठीक है। एक्यूरेसी आपकी अगर अच्छी है तो आपको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। देखिए होता क्या है, अगर मान लो आप जैसे कि एक सेवेंटी क्वेश्चन करके आते हो और वहीं पे एक स्टूडेंट है जो उसका सिक्सटी क्वेश्चन सही है, ठीक है। अब दोनों का जो शिफ्ट है वो हार्ड वाला है, ठीक है। अब देखिए इसमें नंबर किसको गेन होगा ज़्यादा, सबसे पहले यहाँ पे देखिए देखा जाता है कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है, मतलब इसमें दोनों जो कैंडिडेट है इनकी जो एक्यूरेसी है उसको देखी जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो मार्क्स होंगे, अब जैसे मान ली इसको इसे इसने जो है दस क्वेश्चन गलत किए, इसने जो एक क्वेश्चन गलत किए, तो दोस्तों इस जो कैटेगरी है जो ये जो स्टूडेंट है इसको ज़्यादा बेनिफिट होगा नॉर्मलाइजेशन का, ठीक है दोस्तों। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि जो आपकी नॉर्मलाइजेशन होती है, नॉर्मलाइजेशन और डायरेक्टली ये प्रपोर्शनल टू किसके होता है, आपके एक्यूरेसी के। अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है तो आपको नॉर्मलाइजेशन का बहुत अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है। इसलिए बार बार कहा जाता है कि आप लोग अपनी एक्यूरेसी को मेंटेन कीजिए और अगर आप एक्यूरेसी को मेंटेन करते हो तो आपको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और इसलिए अगर आपका SBI PO में नहीं हुआ है तो आगे जो भी एग्जाम होंगे आप अपने एक्यूरेसी को मेंटेन करो। इस चीज़ में ना रहो कि आपके जो आप जैसे मान लो करते हो क्या हो, मान लो आप अस्सी क्वेश्चन किए, अस्सी क्वेश्चन में आपके सही होके सत्तर आ गए, ठीक है, और बाकी एक स्टूडेंट था जिसने सेवेंटी अटेंड किए और उसके सेवेंटी मार्क्स ही हैं, ठीक है। तो इसके क्या है ना, इसमें अब देखिए नॉर्मलाइजेशन का किसको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, तो इस कैंडिडेट को जो है नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन का ज़्यादा फायदा मिलने वाला है, ठीक है। इसलिए आप जब भी आप आगे कोई एग्जाम दो तो आप अपने एक्यूरेसी को मेंटेन रखना, ठीक है। तो ना पेपर यही था, पेपर ज़्यादा टफ भी नहीं कह सकते हैं और ज़्यादा नॉर्मल भी नहीं कह सकते हैं, बट ये था पेपर मॉडरेट था, ठीक है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है इसी चक्कर में चले गए कि उन्होंने पेपर को देखा और उसमें हाई अटेम्प्ट करके चले आए, अपनी एक्यूरेसी को मेंटेन नहीं कर पाए, ठीक है। इसलिए आप सभी से अभी से रिक्वेस्ट है, जो आगे भी आप जो भी एग्जाम देने वाले हो उसमें आप अपने एक्यूरेसी को मेंटेन करो, ठीक है। अगर आप एक्यूरेसी को मेंटेन नहीं करते हो तो आपको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। और यही वजह है कि इस बार जो कट ऑफ गई है वो 58.50 गई है पिछली बार के रिगार्डिंग। पिछली बार 71 गई थी और इस बार 58.50 गई है, ठीक है। सबसे ज़्यादा यही प्रॉब्लम है कि स्टूडेंट जो है अपना जो स्कोर था उनका, पहली बात तो यह है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट एग्ज़ाम को छोड़े थे, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि जो भी दिए उन्होंने क्या नाम है ज़्यादा की अटेम्प्ट कर दिए, लेकिन वो एक्यूरेसी को मेंटेन नहीं कर पाए और उसकी उनके रिजल्ट में उनका जो नंबर है कम आ गया और यही वजह है कि कट ऑफ जो है इस बार डाउन हुई है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी और आगे से आप जो भी एग्जाम दोगे आप उसमें एक्यूरेसी को अपने मेंटेन करोगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों और एक चीज़ आपसे बताना चाहूँगा, जो भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, अगर आपके आगे एग्जाम जो है एनटीपीसी के और एसएससी के और जो भी बैंकिंग एग्जाम है उसकी तैयारी हमारे चैनल पे कराई जा रही है। आप हमारे चैनल से जुड़ के अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से कर सकते हो। और दोस्तों कल से मैं वोकैब की क्लास चालू कर रहा हूँ, ठीक है। वोकैब जैसे इंग्लिश में आपके एडियम फ्रेज, वन वर्ड और सिनोनिम एंटोनिम आते हैं, इनकी मैं क्लास शुरू करूँगा। और डेली अभी एसएससी के एग्जाम जो है आगे आएंगे धीरे धीरे, तो हम लोग अभी से स्टार्ट करेंगे तो जाके हम चीज़ों को अच्छे से कवर कर पाएंगे, ठीक है। एक बार चीज़ें अगर हम लोग के नज़र के सामने से गुजर जाएंगी तो फिर रिवीजन करने में बहुत ही आसानी होगी, ठीक है दोस्तों। साथ ही साथ हम लोग स्टैटिक जीके को भी कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर आप उसको पीडीएफ के फॉर्म में चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम से भी जुड़ के वहाँ से उसकी पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू. और जिनको सिलेक्शन मिला है SBI PO prelims से मेंस में जाने का, उनको कॉन्ग्रेचुलेसन, बहुत ही बहुत खुशखबरी है उनके लिए। और जिनका नहीं हुआ है वो लोग हिम्मत ना हारें, आगे भी एग्जाम है उसमें अपनी मेहनत को लगाए रखें, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।